तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग hindi grammar का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है कारक। ये एक ऐसा टॉपिक है ना जिससे रिलेटेड कंफ्यूजन और क्वेश्चन स्टूडेंट के माइंड में हमेशा रहता है। मतलब बहुत कम स्टूडेंट जो है ना इस टॉपिक को समझ पाते हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट के माइंड में डाउट ही रहता है कि किसी वाक्य में क्या होगा, वो कौन सा कारक होगा, संप्रदान की, अपादान की, संबोधन की, अधिकरण की, करण, मतलब कारक में उलझ कर रह जाते हैं। उनका डाउट हंड्रेड परसेंट आउट ही नहीं हो पाता है। लेकिन आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग कारक को बहुत ही अच्छे तरीके से फुल्ली एक्सप्लेनेशन के साथ समझेंगे। Karak Kya Hai, कारक के कितने टाइप्स होते हैं और हर टाइप को पहचानने का क्या ट्रिक है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगी। यानी कि आज के इस वीडियो में आप लोगों का सारा कंफ्यूजन हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाने वाला है, सारा डाउट हंड्रेड परसेंट आउट हो जाने वाला है। ठीक, मतलब कारक के प्रत्येक शब्दों को निचोड़ निकाल कर, मतलब कारक का हम लोग पोस्ट पोस्टमार्टम करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। पूरे अच्छे तरीके से कारक का पोस्टमार्टम करेंगे और हर एक चीज़ को निचोड़ निकाल कर समझेंगे। ठीक, तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि कारक क्या है। पहले डिफिनेशन देखते हैं कि कारक का डिफिनेशन क्या है। देखिए लिखा है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध सूचित हो उसे कारक कहते हैं। I think आप लोगों को ये डिफिनेशन समझ में नहीं आया होगा, लेकिन हम लोग समझेंगे। देखिए संज्ञा या सर्वनाम, संज्ञा आप लोग जानते हैं, संज्ञा किसी भी चीज़ के नाम को कहते हैं, जगह का नाम, किसी भी व्यक्ति का नाम, किसी भी चीज़ का नाम क्या कहलाता है, संज्ञा कहलाता है। ये मार्कर है, इसका नाम क्या है, मार्कर। तो मार्कर क्या हो जाएगा, संज्ञा हो जाएगा। मतलब किसी भी चीज़ का नाम संज्ञा। और सर्वनाम होता है जो संज्ञा के बदले में शब्द यूज़ किया जाए। जैसे कि मैं एग्जांपल देकर आप लोग को समझाती हूँ। मैं ये बोलूँ कि राहुल आया, राहुल खाना खाया, राहुल थोड़ा देर खेला, फिर राहुल थोड़ा देर सोया और फिर राहुल चला गया। बार बार राहुल बोलना अच्छा नहीं लग रहा है। अगर मैं राहुल की जगह ये बोलूँ कि राहुल आया और वह खाना खाया, खाना खाकर थोड़ा देर सोया और फिर वह चला गया, तो राहुल की जगह पर मैं कौन सा शब्द यूज़ कर रही हूँ, वह। तो वह हो जाएगा आप लोगों का सर्वनाम। यानी कि जो नाम के बदले में, संज्ञा के बदले में जो शब्द यूज़ होता है उसे कहते हैं हम लोग सर्वनाम। मैं, तुम, आप लोग, आप लोगों का कुछ ना कुछ नाम तो होगा ना, तो मैं आप लोगों का नाम लेने के बजाय आप लोग बोल रही हूँ, यानी कि नाम के बदले क्या बोल रही हूँ, आप लोग। तो आप लोग हो जाएगा आप लोगों का सर्वनाम। मैं, तुम, ये लोग, ठीक है, ये सब क्या हो जाएगा, सर्वनाम। ठीक है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के, दूसरे शब्दों के साथ संबंध सूचित हो उसे कहते हैं हम लोग कारक। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। यहाँ पर देखिए मैं एक वाक्य लिख दी हूँ, यानी कि सेंटेंस, मोहन ने मोबाइल चुराया। इसमें बताइए संज्ञा के रूप में कौन है? संज्ञा के रूप में है मोहन।
और मोहन ने मोबाइल चुराया, यानी कि इस वाक्य में मोहन को छोड़कर जितने भी सारे शब्द हैं उसका संबंध मोहन से जुड़ा हुआ है, क्योंकि मोहन ने मोबाइल चुराया है। यानी कि इस वाक्य के जितने भी शब्द हैं ना, अन्य शब्द, इनका संबंध किससे है? मोहन से है। मोहन ने ही कांड किया है। मोबाइल चुराने का काम किसने किया है? मोहन ने। तो मोहन का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से है, यानी कि मोहन ने इस कांड को किया है, इस काम को, मोबाइल चुराने का काम किया है, तो मोहन हो जाएगा आप लोगों का कारक। यानी कि अगर सिंपली अगर ये मैं बोलूँ, इतना लंबा चौड़ा आप लोग नहीं समझना चाहते हैं तो एक लाइन में आप लोग समझ जाइए, जो किसी काम को करता है, कार्य को करने वाला, काम को करने वाला ही कारक कहलाता है। तो यहाँ पर मोबाइल चुराने का काम किसने किया? तो मोहन ने किया, तो मोहन हो जाएगा आप लोगों का कारक। अगर आप लोग इतना लंबा चौड़ा डिफिनेशन नहीं याद करना चाहते हैं तो सिर्फ इतना याद रखिए कि कारक का अर्थ होता है किसी कार्य को करने वाला, जो भी काम को करे, कार्य को करे, कारक कहलाता है। ठीक है, लेकिन ये हो जाता है आप लोग का प्रॉपर डिफिनेशन। I think आप लोग को कारक समझ में आ गया होगा। कारक जो काम को करे, कार्य को करने वाला ही क्या कहलाता है? कारक कहलाता है। ठीक, अब देखिए कारक के आठ भेद होते हैं, यानी कि आठ टाइप, आठ प्रकार। ठीक है, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। ये हो गया कारक के आठ प्रकार। अब चलिए इन सभी कारक को, यानी कि आठों प्रकार को एक एक करके उनके ट्रिक के साथ समझ लेते हैं, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछता है आप लोग एग्जाम में। ठीक, कोई भी एक वाक्य उठा लेगा और पूछेगा कि बताइए कौन सा कारक है, संप्रदान कारक है कि अपादान कारक है कि अधिकरण है कि संबोधन है कि कर्ता कारक है कि करण कारक है। और यहीं पर स्टूडेंट जो है ना कंफ्यूज होकर या तो क्वेश्चन को छोड़ कर चले आते हैं या फिर गलत आंसर लगाकर चले आते हैं। तो चलिए फटाफट हम लोग इसको समझ लेते हैं। सबसे पहला कर्ता कारक किसे कहते हैं? देखिए, जो वाक्य में यानी कि जो सेंटेंस में कार्य को करता है कर्ता कारक कहलाता है। यानी कि सेंटेंस में जो भी काम को करता है ना, उसको हम लोग कहते हैं कर्ता कारक। और इसका विभक्ति चिन्ह होता है ने, याद रखिएगा, पहचानने का चिन्ह क्या है? ने। जैसे कि उसने रोटी खाई, तो खाने का काम कार्य किसने किया? तो उसने किया, तो उसने हो जाएगा आप लोगों का कर्ता कारक। देखिए ने से पता चल रहा है कि किसने ये काम किया है, उसने किया है, उसने रोटी खाया है, ठीक, तो उसने हो जाएगा आप लोगों का कर्ता कारक। इसी तरह मैंने, तुमने, आपने, हम लोगों ने, मैंने मोबाइल चुराया है, तो किसने मोबाइल चुराया है? मैंने। ने से पता चल रहा है किसने, तो मैंने, मैंने हो जाएगा आप लोगों का कर्ता कारक। मैंने मोबाइल चुराया, यानी कि पूरे वाक्य पर, वाक्य में जितने भी शब्द हैं, मैंने मोबाइल चुराया है, इस पूरे वाक्य पर, पर, पर प्रभाव किसका है? मेरा है, क्योंकि मैंने ये कांड किया है, मोबाइल चुराने का काम किया है, ठीक, तो मैंने मोबाइल चुराया, क्या हो जाएगा आप लोग का कर्ता कारक। उसी तरह उसने रोटी खाई, इस पूरे वाक्य पर किसका प्रभाव पड़ रहा है, उसका प्रभाव पड़ रहा है, क्योंकि उसने रोटी खाई है, तो उसने हो जाएगा, उसने रोटी खाई है कर्ता कारक। उसी तरह आप लोग देख लीजिए, हम लोगों ने, राहुल ने गाना गाया है, तो गाना गाने का काम किसने किया है, कार्य किसने किया है, तो राहुल ने किया है, तो राहुल हो जाएगा आप लोग का कर्ता कारक। और देखिए कोई कोई ऐसा सेंटेंस होता है ना जिसमें आप लोग को विभक्ति चिन्ह ने दिखाई ही नहीं देगा, लेकिन फिर भी उसमें कर्ता कारक रहता है। जैसे कि देखिए सीता बाजार जाती है, इसमें तो विभक्ति चिन्ह ने तो दिखाई ही नहीं दे रहा है, सीता बाजार जाती है, लेकिन जाने का काम तो हो रहा है ना, तो जाने का काम कौन कर रहा है, सीता कर रही है, तो सीता हो जाएगा क्या आप लोगों का कर्ता कारक। तो इस तरह आप लोग विभक्ति चिन्ह कभी कभी नहीं देता है, लेकिन अपना सेंस यूज़ करना पड़ता है कि काम कौन कर रहा है, जो भी काम करता है उसको हम लोग कहते हैं कर्ता कारक। ठीक है, राहुल ने कलम चुराया है, तो किसने चुराया है, तो राहुल ने चुराया, राहुल हो जाएगा आप लोग का कर्ता कारक। आगे बढ़ते हैं, अगला है कर्म कारक। कर्म कारक वह वस्तु या व्यक्ति जिस पर वाक्य में की गई क्रिया का प्रभाव पड़ता है क्या कहलाता है, कर्म कारक कहलाता है। यानी कि वह वस्तु या फिर व्यक्ति जिस पर वाक्य में, सेंटेंस में जो काम किया जाता है ना, तो काम करने का प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे कहते हैं हम लोग कर्म कारक। जैसे कि इसका विभक्ति चिन्ह होता है को। देखिए राम ने रावण को मारा, राम ने तो मारा, ये तो क्लियर है, मारने का काम किसने किया, राम ने किया, तो राम ने तो हो जाएगा कर्ता कारक। लेकिन किसको मारा, रावण को मारा, यानी कि मारने का ये जो काम है, क्रिया का प्रभाव, काम का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, रावण पर पड़ रहा है, यानी कि रावण हो जाएगा आप लोगों का कर्म कारक। रावण को मारा, और को से पता चल रहा है कि किसको मारा, रावण को, तो क्या हो जाएगा आप लोग का को विभक्ति चिन्ह। इसीलिए कर्म कारक को पहचानने का जो विभक्ति चिन्ह होता है वो होता है को। राम ने रावण को मारा, तो याद रखना है आप लोग को, जिस पर भी क्रिया का प्रभाव पड़े उसे कहते हैं हम लोग कर्म कारक। आगे देखिए अगला एग्जाम्पल है, मैंने पत्थर फेंका। अब आप लोग कहेंगे इसमें तो विभक्ति चिन्ह को है ही नहीं, कहीं पर भी को लिखा हुआ दिख रहा है, इसका मतलब इसमें कर्म कारक नहीं है, लेकिन है। मैंने पत्थर फेंका, फेंकने का तो काम हुआ है, किसने किया है, मैंने किया है, लेकिन क्या फेंका है मैंने, पत्थर फेंका है, यानी कि क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है, पत्थर पर। मैंने पत्थर फेंका तो प्रभाव किस पर पड़ रहा है, पत्थर पर, तो पत्थर हो जाएगा आप लोगों का कर्म कारक। देखिए इसमें विभक्ति चिन्ह को दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन फिर भी इसमें क्या है, कर्म कारक है, तो ये क्या हो जाएगा, मैंने पत्थर को फेंका, ये कर्म कारक हो जाएगा। याद रखना है, इस तरह सेंस यूज़ करना है। कहीं कहीं को लिखा हुआ आप लोगों को दिखाई नहीं देगा, लेकिन फिर भी सेंस यूज़ करके आप लोगों को देख लेना है कि क्रिया का प्रभाव किसी वस्तु पर या फिर व्यक्ति पर तो पड़ नहीं रहा है ना। तो देखिए यहाँ पर मैंने पत्थर को फेंका, फेंकने का प्रभाव जो है ना पत्थर पर पड़ रहा है, तो पत्थर हो जाएगा आप लोग का कर्म कारक। उसी तरह उसने रामू को बुलाया, ठीक, बुलाने का काम हुआ है, किसने किया है, उसने बुलाया है, लेकिन किसको बुलाया है, तो रामू को बुलाया है, यानी कि बुलाने का जो प्रभाव है वो रामू पर पड़ रहा है, ठीक, तो रामू हो जाएगा आप लोगों का कर्म कारक। उसने रामू को बुलाया, कर्म कारक। तो इस तरह आप लोग को सेंस यूज़ करना है। आगे बढ़ते हैं Karan karak.
करण कारक वह साधन जिससे क्रिया होती है करण कारक कहलाता है। ये बहुत ज़्यादा आसान है। करण कारक का विभक्ति चिन्ह होता है से, जिससे पता चलता है कि किसी वाक्य में करण कारक भी है। जैसे कि उसने लाठी से कुत्ते को मारा, ठीक, तो इस पूरे वाक्य में, इस पूरे सेंटेंस में कौन सा काम हुआ है? मारने का काम हुआ है। किसने मारा है? तो उसने मारा है। तो उसने तो हो जाएगा आप लोग का कर्ता कारक, जो कि काम किया मारने का। और उसके बाद से काम का प्रभाव किस पर पड़ा? कुत्ते पर पड़ा, क्योंकि कुत्ते को मारा गया है, यानी कि क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ा है? कुत्ते पर। तो कुत्ता हो गया आप लोगों का कर्म कारक, जिस पर प्रभाव पड़ता है, ठीक। तो उसने लाठी से कुत्ते को मारा, मारने का तो काम किसने किया है? उसने किया है। किसको मारा है? कुत्ते को मारा है, लेकिन किस चीज़ से मारा है? तो लाठी से मारा है, यानी कि मारने का साधन क्या है? लाठी। लाठी से मारा है कुत्ते को, तो लाठी हो जाएगा आप लोगों का क्या? करण कारक, जिससे काम किया जाए, वह साधन जिससे काम हो, क्रिया हो, क्या कहलाता है? करण कारक कहलाता है। तो लाठी क्या हो गया आप लोगों का? करण कारक। सभी बच्चे गाड़ियों से खेल रहे हैं। सभी बच्चे तो खेलने का काम कर रहे हैं, लेकिन किस चीज़ से खेल रहे हैं? तो वो गाड़ियों से खेल रहे हैं, यानी कि खेलने का साधन क्या है? तो खेलने का साधन है गाड़ियाँ, तो गाड़ियाँ हो जाएगा आप लोगों का करण कारक। वह चाकू से आम काटता है। वह आम तो काटता है, लेकिन किस चीज़ से काटता है? तो चाकू से काटता है। और देखिए से से पता चलता है कि वाक्य में क्या है? करण कारक है, यानी कि करण कारक का विभक्ति चिन्ह से आप लोग को हमेशा याद रखना है। से हमें बताता है कि वाक्य में क्या है? करण कारक भी है। तो वह आम काटता है, ठीक है, लेकिन किस चीज़ से काटता है? तो चाकू से काटता है। तो चाकू क्या है? साधन है। तो चाकू को आप लोग बोल देंगे करण कारक, जिससे क्रिया हो रही है, चाकू से क्रिया हो रही है काटने का, तो चाकू साधन है, करण कारक कहलाएगा। उसी तरह अगर मैं आप लोग को बोल दूं कि मैं किताब से पढ़ती हूँ, तो मैं पढ़ने का काम करती हूँ, ठीक है, लेकिन साधन क्या है, किस चीज़ से मैं पढ़ती हूँ? तो किताब से पढ़ती हूँ। तो किताब हो गया आप लोगों का क्या? करण कारक, जिससे मैं क्रिया करती हूँ, पढ़ने की क्रिया करती हूँ, काम करती हूँ। आप लोग मोबाइल से पढ़ते हैं, तो आप लोग पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन किस चीज़ से पढ़ते हैं? तो मोबाइल से पढ़ते हैं, तो मोबाइल हो गया करण कारक। तो I think आप लोग को ये तीनों समझ में आ गया होगा। अब मैं एक और एग्जाम्पल लेती हूँ कि राम ने रावण को बाढ़ से मारा, तो बताइए इसमें कौन सा कारक है? तो आप लोग को पता चलेगा कि इसमें तीनों कारक है। राम ने रावण को बाढ़ से मारा, इसमें क्रिया हो रही है मारने की, मारने का काम हो रहा है। किसने किया मारने का काम? राम ने किया, तो राम हो जाएगा आप लोग का कर्ता कारक, जो कि काम को कर रहा है। और मारने का काम जो किया उसका प्रभाव किस पर पड़ा? रावण पर पड़ा, यानी कि रावण को मारा, तो रावण हो जाएगा आप लोगों का कर्म, कर्म कारक, जिस पर प्रभाव पड़ रहा है, ठीक। तो राम हो गया आप लोगों का कर्ता कारक, रावण हो गया कर्म कारक। और किस चीज़ से मारा?
राम ने रावण को, साधन क्या है तो बाढ़, बाढ़ से मारा ना, तो बाढ़ हो गया आप लोग का Karan karak. तो इसी तरह आप लोग को अपने माइंड का यूज़ करना है और आप लोग बता सकते हैं कि कोई भी सेंटेंस, कोई भी वाक्य कौन सा कारक है, ठीक। तो तीनों में कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा, सारा कंफ्यूजन क्लियर है, ये तीनों समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो पांच बचा हुआ है, कर्ता कर्म करण तो हो गया, अब बचा हुआ है संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। पांचों को मैं लिखती हूँ बोर्ड मिटाकर एक एक करके उनके ट्रिक के साथ, और फिर हम लोग समझते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। अगला है संप्रदान कारक। किसे कहते हैं? तो देखिए लिखा गया है कि जब वाक्य में किसी को कुछ दिया जाए या किसी के लिए कुछ किया जाए तो वह संप्रदान कारक कहलाता है। बहुत ज़्यादा आसान है, इसमें ज़्यादा आप लोग को दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। साफ साफ दिख रहा है कि लिखा गया है कि किसी को कुछ दिया जाए, यानी कि जब सेंटेंस में, वाक्य में देने की बात हो, जिसको दिया जाए या फिर जिसके लिए कुछ किया जाए, तो वो कहलाता है क्या? संप्रदान कारक। इसका विभक्ति चिन्ह होता है को, नहीं तो के लिए। जैसे कि देखिए, रामू ने राहुल को कलम दिया, यहाँ पर देने की बात हो रही है ना, किसी को कुछ दिया जाए, तो यहाँ पर कलम किसको दिया गया है? तो राहुल को दिया गया है, तो राहुल हो गया आप लोग का संप्रदान कारक, न कि कलम। देखिए यहाँ पर संप्रदान कारक कलम नहीं होगा, राहुल होगा, क्योंकि राहुल को दिया गया है ना, राहुल के लिए काम किया गया है, तो जिसके लिए कुछ काम किया जाए वो क्या कहलाता है? संप्रदान कारक कहलाता है। तो यहाँ पर रामू ने कलम दिया राहुल को, राहुल को दिया ना, तो राहुल हो जाएगा संप्रदान कारक। और देखिए को अभिव्यक्ति विभक्ति चिन्ह दिखाई दे रहा है आप लोगों को, को से पता चलता है कि क्या है, संप्रदान कारक भी है इसमें। राम ने राहुल को कलम दिया, तो को किसको? तो राहुल को, तो राहुल हो गया संप्रदान कारक। उसी तरह है उसने मेरे लिए किताब खरीदी, के लिए भी विभक्ति चिन्ह है, तो देखिए लिया है यहाँ पर, लिए है, ठीक है, किसके लिए? तो मेरे लिए, उसने मेरे लिए किताब खरीदी, तो किताब तो खरीदी, किसके लिए? मेरे लिए, यानी कि उसको, उसने मेरे लिए कुछ किया, तो मैं हो जाऊंगी क्या? संप्रदान कारक, ना कि किताब। किताब नहीं होगा, मैं हो जाऊंगी, क्योंकि मेरे लिए काम किया गया है, मेरे लिए किताब खरीदा गया है, तो मैं हो जाऊंगी क्या? संप्रदान कारक। उसी तरह अगर मैं बोलूँ कि मैं तुम लोगों के लिए गिफ्ट लेकर आई हूँ, ठीक, तो इसमें संप्रदान कारक क्या हो जाएगा? तुम लोग, क्योंकि गिफ्ट तो लाई हूँ लेकिन किसके लिए लाई हूँ? तो तुम लोगों के लिए लाई हूँ, तो तुम लोग क्या हो जाएगा? संप्रदान कारक। तो याद रखना है, जिसके लिए कुछ किया जाए या फिर जिसको कुछ दिया जाए वो कहलाता है संप्रदान कारक। आगे बढ़ते हैं, अगला है अपादान कारक। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी वस्तु से अलग होना प्रकट हो अपादान कारक कहलाता है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से एक वस्तु का दूसरी वस्तु से अलग होना प्रकट हो, अलग होना जाहिर हो, उसे क्या कहते हैं? अपादान कारक कहते हैं। इसका विभक्ति चिन्ह होता है से। जैसे कि देखिए, पेड़ से पत्ते गिरे, इससे आप लोगों को क्या पता चल रहा है कि पेड़ पर पत्ता था, लेकिन पत्ता अब क्या हुआ है, टूट कर पेड़ से गिर चुका है। यानी कि पत्ता का पेड़ से अलग होना प्रकट हो रहा है, दिखाई दे रहा है कि पेड़ पर से जो पत्ता है वो टूट कर अलग होकर अब गिर चुका है। ठीक, यानी कि अलग होना दिखाई दे रहा है ना, अलग होना जाहिर हो रहा है, प्रकट हो रहा है, तो इसी को क्या बोलेंगे हम लोग? अपादान कारक। तो इसमें अपादान कारक है पेड़, क्योंकि पेड़ से पत्ता गिरा है, याद रखना है, पत्ता नहीं होगा अपादान कारक, पेड़ होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा है, एक वस्तु का दूसरी वस्तु से अलग होना, यानी कि कहाँ से पत्ता टूट कर गिरा है, तो पेड़ से, पेड़ से पत्ता अलग होकर गिर गया है ना, तो पेड़ हो जाएगा आप लोगों का क्या, अपादान कारक। याद रखना है, पत्ता नहीं होगा पेड़ होगा, क्योंकि पेड़ से पत्ता गिरा है। जहाँ से वस्तु अलग हो, जहाँ से अलग होना जाहिर हो, उसी को बोलेंगे हम लोग अपादान कारक। पेड़ से पत्ते गिरे तो पेड़ से गिरा है ना पत्ता, तो पेड़ हो जाएगा आप लोग का अपादान कारक। ये मैं आप लोग को बार बार बता रही हूँ ताकि आप लोग मिस्टेक ना करें। ठीक है, पृथ्वी सूर्य से दूर है। अब इससे क्या पता चल रहा है कि पृथ्वी सूर्य से दूर है, यानी कि पृथ्वी और सूर्य का अलग होना जाहिर हो रहा है कि पृथ्वी अलग है और सूर्य अलग है। ठीक, तो पृथ्वी सूर्य से बहुत दूर है, क्या हो जाएगा आप लोग का अपादान कारक। बिल्ली टेबल से कूद पड़ी, बिल्ली कूद पड़ी कहाँ से, तो टेबल से। देखिए विभक्ति चिन्ह क्या है, से। से के पहले जो भी आएगा वो क्या कहलाएगा, अपादान कारक। कहाँ से बिल्ली कूद पड़ी, तो टेबल से, यानी कि टेबल को छोड़ करके वो कूद पड़ी, टेबल से अलग हो गई, तो टेबल हो जाएगा आप लोगों का अपादान कारक। यहाँ पर भी से है। देखिए करण कारक का भी विभक्ति चिन्ह से होता है। अभी मैं आप लोगों को बताई ना, करण कारक का भी विभक्ति चिन्ह क्या होता है, से। याद रखना है दोनों, करण कारक और अपादान कारक का दोनों का विभक्ति चिन्ह से होता है। लेकिन करण करण कारक का जो से विभक्ति चिन्ह होता है वो से हमें बताता है साधन, कि हम किस साधन से, किस चीज़ से काम कर रहे हैं। और जो अपादान कारक का विभक्ति चिन्ह होता है से, वो हमें अलगाव बताता है, एक वस्तु का दूसरी से दूसरी वस्तु से अलग होना बताता है। ठीक है, मैं कलम से लिख रही हूँ, इसमें अलग होना जाहिर हो रहा है नहीं। इस मैं कलम से लिख रही हूँ तो इसमें जो कलम से से है वो हमें बता रहा है कि क्रिया किस चीज़ से हो रही है, काम किस चीज़ से हो रहा है, कौन से साधन से, तो कलम से। तो यहाँ पर से के पहले जो कलम है वो हो जाएगा आप लोगों का करण कारक, ना कि अपादान कारक। कलम क्या हो जाएगा, करण कारक। और अगर मैं ये बोलूँ कि मैं टेबल से गिर पड़ी, तो यहाँ पर जो टेबल के बाद से आ रहा है वो से हमें ये बता रहा है कि टेबल से गिर पड़ी, यानी कि टेबल से अलग होकर मैं गिर गई। अब यहाँ पर अलग होना जाहिर हो रहा है कि मैं वो जो से है वो बता रहा है कि मैं टेबल से अलग होकर गिर पड़ी, अलग होना जाहिर हो रहा है ना। तो यहाँ पर से के पहले जो टेबल आ रहा है वो टेबल हो जाएगा आप लोग का अपादान कारक। अगला कारक है संबंध कारक। ठीक है, संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जो किन्हीं दो व्यक्ति या वस्तुओं में संबंध का बोध कराता है, संबंध कारक कहलाता है। संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जो किन्हीं दो व्यक्ति या फिर दो वस्तुओं में संबंध यानी कि रिलेशन को बताता है, वो क्या कहलाता है? संबंध कारक कहलाता है। और इसका विभक्ति चिन्ह होता है, बहुत ज़्यादा होता है, का, की, के, रा, री, रे, ना, ने, नी। और हाँ, एक चीज़ मैं आप लोग को बताना भूल गई, ये जो अपादान कारक में जो है ना डर, यहाँ पर लिखी हूँ मैं, अगर डर की बात हो तो भी वो क्या हो जाएगा? अपादान कारक कहलाएगा। जैसे कि मैं सांप से डरती हूँ, तो डरने का बात हो रहा है ना, मैं सांप से डरती हूँ तो किस चीज़ से डरती हूँ? सांप से, तब वो हो जाएगा, वो सेंटेंस हो जाएगा आप लोगों का अपादान कारक। मतलब डर वाली बात है कि मैं तुमसे डरती हूँ, मैं राक्षस से डरती हूँ, डरने वाला जो बात है ना, तो वो चला जाएगा आप लोगों का अपादान कारक के अंतर्गत। उसको, उस सेंटेंस को आप लोग क्या बोल देंगे? अपादान कारक। ठीक है, तो अब यहाँ पर समझते हैं। हाँ, यहाँ पर हम लोग थे संबंध कारक, वैसा कारक जो हमें संबंध को बताए, रिलेशन को बताए। ठीक है, यह राम की पुस्तक है, क्या पता चल रहा है कि ये पुस्तक किसकी है? राम की है। ठीक है, रिलेशन पता चल रहा है, संबंध पता चल रहा है कि पुस्तक का संबंध किससे है? राम से है, भाई राम की पुस्तक है, तो संबंध पता चल रहा है ना, तो ये हो जाएगा आप लोग का संबंध कारक। वह सीता की बहन है, रिलेशन, रिश्ता पता चल रहा है, संबंध पता चल रहा है कि सीता की बहन, वह क्या है? सीता की बहन है भाई, तो वह सीता की बहन है, तो ये हो जाएगा आप लोगों का संबंध कारक। बच्चों का सिर दुख रहा है, बच्चों का सिर दुख रहा है, देखिए बच्चों का रिलेशन सिर से है, बच्चों का सिर दुख रहा है, क्या दुख रहा है? सिर दुख रहा है, तो ये हो जाएगा आप लोगों का संबंध कारक, जो संबंध बताए। ठीक, अब देखिए सातवां है अधिकरण कारक, जिससे क्रिया का आधार जाना जाए उसे अधिकरण कारक कहते हैं। वह संज्ञा या सर्वनाम का रूप जिससे क्रिया का आधार जाना जाए, मतलब काम का आधार, बेस पता चले, उसे कहते हैं हम लोग अधिकरण। इसका विभक्ति चिन्ह होता है में नहीं तो पर। जैसे कि देखिए पुस्तक मेज पर है, पुस्तक कहाँ पर है? पुस्तक का आधार क्या है? किताब का आधार क्या है? मेज, मेज पर रखा हुआ है पुस्तक, तो वो जो मेज़ है, मेज़, ये हो जाएगा आप लोगों का अधिकरण कारक। देखिए पर आ रहा है ना, पर विभक्ति चिन्ह होता है, पर के पहले जो भी आए वो क्या कहलाएगा? अधिकरण कारक कहलाएगा। पुस्तक मेज पर रखा हुआ है, यानी कि पुस्तक का आधार क्या है, किस पर रखा हुआ है पुस्तक? तो मेज पर, तो मेज हो जाएगा आप लोग का अधिकरण कारक। शेर वन में रहता है, शेर कहाँ रहता है? तो वन में रहता है, यानी कि शेर के रहने का आधार क्या है? वन, जंगल। ठीक है, तो देखिए में आ रहा है ना विभक्ति चिन्ह, में के पहले जो भी आए वो क्या कहलाएगा? अधिकरण कारक। तो वन हो गया आप लोगों का अधिकरण कारक। शेर वन में रहता है, शेर के रहने का आधार क्या है? वन, वन हो जाएगा आप लोगों का अधिकरण कारक। वह गंगा किनारे जाता है, कहाँ जाता है वो? तो गंगा किनारे जाता है।
उसके जाने का आधार क्या है? गंगा किनारे, तो गंगा किनारे हो जाएगा आप लोगों का क्या? अधिकरण कारक। सीता कमरे के अंदर है, सीता कहाँ है? कमरे के अंदर है। अब देखिए इसमें आप लोग को कहीं पर भी में या फिर पर नहीं दिखाई दे रहा है, वह गंगा किनारे जाता है, लेकिन इसमें में ये जो है ना वह गंगा किनारे जाता है, इसमें में नहीं तो पर विभक्ति चिन्ह नहीं ना दिखाई दे रहा है, लेकिन इसमें छुपा हुआ है विभक्ति चिन्ह। अगर इसको आप लोग तोड़ कर देखें, वह गंगा गंगा किनारे जाता है, इसके बजाय अगर हम लोग ये बोले कि वह गंगा के तट पर जाता है, तो तट पर आ रहा आ जा, आ जा रहा है ना विभक्ति चिन्ह, तट पर, गंगा किनारे जाता है या फिर गंगा के तट पर जाता है, बात तो एक ही है। तो इसको भले ही इसमें आप लोगों को नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन इसको अगर तोड़ कर देखेंगे, दूसरे अंदाज में बोल कर देखेंगे, तो आप लोगों को मालूम चलेगा कि विभक्ति चिन्ह है। ठीक है, वैसे हम लोगों को ये डिफिनेशन के साथ चलना है कि मतलब आधार बेस मालूम चले तो उसको क्या बोल देंगे आप लोग? अधिकरण कारक बोल देंगे। तो वह गंगा किनारे जाता है, जाने का आधार क्या है? गंगा किनारे, तो आप लोग बोल देंगे क्या? अधिकरण कारक। सीता कमरे के अंदर है, सीता कहाँ है? तो कमरे के अंदर है, यानी कि कमरे में है, तो कमरा क्या हो जाएगा आप लोगों का? अधिकरण कारक। भीतर, अंदर, ऊपर, बीच की जब बात हो ना तब उसको बोल दिया जाएगा अधिकरण कारक। जैसे कि सीता पहाड़ों के बीच में है, सीता बहुत सारे लोगों के बीच में है, ठीक है, तो बीच हो, ऊपर हो, अंदर हो, भीतर हो, इस तरह के शब्द आएंगे तो क्या बोल दिया जाएगा उसके पहले आने वाले शब्दों को अधिकरण कारक। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, लास्ट है sambodhan karak. जिससे किसी को पुकारा या संबोधित किया जाए उसे संबोध sambodhan karak कहते हैं। और इसका पहचानने का ट्रिक आप बोल सकते हैं विभक्ति चिन्ह, ये एक्सक्लेमेशन मार्क है, इसको देख लीजिए, जिस भी शब्द के आगे आप लोग को ये एक्सक्लेमेशन मार्क दिखाई दे उसको बोल देना है क्या, वो sambodhan karak है। जैसे कि हे राम, हे राम के आगे क्या लगा है? एक्सक्लेमेशन मार्क, तो इसको बोल देंगे आप लोग sambodhan karak. हे राम मेरी मदद करो, ऐसे बोला जाता है ना। अरे मोहन थोड़ा धीरे बोलो, अरे मोहन थोड़ा धीरे बोलो, तो अरे मोहन एक्सक्लेमेशन मार्क लगा है, ठीक, तो ये हो जाएगा sambodhan karak. वाह तुमने क्या थप्पड़ लगाया, वाह के आगे क्या लगेगा? एक्सक्लेमेशन मार्क, तो वो हो जाएगा आप लोगों का sambodhan karak. मतलब जिस भी शब्द के आगे आप लोग को एक्सक्लेमेशन मार्क ये दिखाई दे उसको आप लोग क्या बोल देंगे? sambodhan karak. इसको आप लोग को याद कर लेना है। तो आप लोग कारक समझ गए और कारक के आठों प्रकार को मैं एक एक करके उनके ट्रिक के साथ बता दी। आई थिंक आप लोग को समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक बनता है, तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और कमेंट करके बताएं कि हाँ हमें समझ में आ गया है। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। और उसके बाद से अगर आप लोग शेयर नहीं किए हैं वीडियो को तो चारों तरफ शेयर मारिए फटाफट, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदार हैं, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दीजिए। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो आप लोग को भूलना ही नहीं है। फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।